Hello guys, welcome to Support Idea. तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ, अगर आपका लैपटॉप ऑन करने के बाद ब्लैक स्क्रीन हो जाता है और विंडोज़ एक्टिव करने के लिए दिखाता है तो ये प्रॉब्लम क्यों आता है और इसको कैसे सॉल्व करें। तो आज मैं आपको ऐसे दो ट्रिक्स बताने वाला हूँ जिससे आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो वीडियो को स्किप मत करना और अगर मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो यहाँ पर देखिए विंडोज़ एक्टिव करने के लिए दिखा रहा है मुझे, तो इसको मैं आस्क मी लेटर करके ओके कर दे रहा हूँ और उसके बाद देखिए ये ब्लैक स्क्रीन हो जाता है। ये प्रॉब्लम बार बार करता है, तो ये प्रॉब्लम इसलिए आता है अगर आपका विंडोज़ डीएक्टिवेट हो जाता है तभी ये ब्लैक स्क्रीन हो जाता है। तो इसको सॉल्व करने के लिए आपको मैं दो प्रोसेस बताने वाला हूँ। पहला प्रोसेस, आपको विंडोज़ को फॉर्मेट करना है। विंडोज़ फॉर्मेट करके रीइंस्टॉल कर देंगे तो आपका ये ब्लैक स्क्रीन का प्रॉब्लम चला जाएगा। काफ़ी सारे बंदे के पास विंडोज़ का पेन ड्राइव नहीं होता है तभी वो फॉर्मेट नहीं कर पाते हैं, तो इसलिए मैंने सेकेंड प्रोसेस बताया है। सेकेंड प्रोसेस में आपको इजीली अपने घर में भी ठीक कर सकते हो। तो सेकेंड प्रोसेस, आपको सर्च में जाके सी एम डी टाइप करना है। यहाँ पर देखिए कमांड आ गया, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ये स्क्रीन पे मैं दे रहा हूँ S L M G R R E A R M, इसको टाइप करना है। इसको टाइप करके ओके कर देना है। उसके बाद आपको बैकग्राउंड में विंडोज़ वॉलपेपर लगा देना है। विंडोज़ वॉलपेपर लगाने के बाद आपको सिस्टम को दो तीन बार रिस्टार्ट करके देखना है। उसके बाद आपका ये जो प्रॉब्लम है विंडोज़ डीएक्टिवेट, ये सॉल्व हो जाएगा। तो मैंने वेरी सिंपल प्रोसेस दिखाया है वीडियो में, आपको वैसे ही करना है। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना।